नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में biscomaun की तरफ से आई है एक नई रिक्रूटमेंट। दोस्तों इसके बारे में कल भी मैंने आपको एक अपडेट दिया था न्यूज़पेपर के माध्यम से। बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे इसके बारे में, तो मैंने बोला कि जल्द ही इसके बारे में कुछ नया अपडेट दूंगा और ये अपडेट आ चुका है दोस्तों। जी हाँ, देख सकते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दिया जा चुका है इस नोटिफिकेशन का। हम आपको संपूर्ण विश्लेषण करके बताएंगे कि कितने पोस्ट हैं, क्या सैलरी है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एक एक चीज़ पे बात होगी। क्योंकि कोई भी चीज़ें आपको पूछनी ना पड़े यहाँ पे नीचे से कमेंट करके वो सारी डिटेल देंगे। वीडियो अगर थोड़ा सा लंबा भी बन जाता है तो क्षमा कीजिएगा, लेकिन ये पूरा नोटिफिकेशन स्टेप बाय स्टेप आपको क्लियर करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो डाउनलोड करना है आपको, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पे आपको इसका पीडीएफ भी शेयर कर दिया जाएगा। दोस्तों एक चीज़ और बता दें आपको कि यहाँ पे कल मैं आज सुबह मैंने एक वीडियो दिया है आप लोगों को, इस वीडियो को देखिए। यहाँ पे एक प्रोटेस्ट चल रहा है एसएससी रेलवे एग्जाम को लेकर, आप भी सहयोग कीजिए ताकि ये लोग आपका सहयोग कर सके बिहार के किसी भी एग्जाम को कराने में। तो हम लोग एक साथ हैं, एक, एक ही आवाज़ बनकर उठेंगे तो पूरे देश में हल्ला मचेगा, इसलिए इस वीडियो को देखना बहुत जरूरी है। दोस्तों जो भी अपडेट आ रहे हैं बिहार के रिगार्डिंग न्यूज़ अपडेट आ रहे हैं या फिर उसकी वैकेंसी को लेकर, मैं आपको पल पल की खबर आप तक पहुंचा रहा हूं अपने चैनल के माध्यम से, तो प्लीज़ हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। चलिए अब मैं आपको उस नोटिफिकेशन पे ले चलता हूं जो कि biscomaun ने रिक्रूटमेंट को जारी किया है। लेकिन क्या आप दोस्तों इसका ऑफिशियल वेबसाइट देखना चाहेंगे? तो ये है इसका ऑफिशियल वेबसाइट दोस्तों, जहां से इसके बारे में सारा डिटेल एक एक करके दिया गया है दोस्तों। जी हां, देख सकते हैं biscomaun किसान किसान, जी हां बिहार के किसानों की शान है biscomaun. यहाँ पे हर वो कृषक जो लोग हैं यहाँ पे अपडेट करते हैं अपनी खेती को लेकर, या भी जो भी है अपडेट उनके पूरे बिहार भर में जितने भी जिले हैं उनका सारा अपडेट पहुंचता है यहाँ पे उनकी खेती को लेकर या फिर उनके बिजनेस को लेकर। दोस्तों Bihar state cooperative marketing union limited इसका पूरा नाम है, biscomaun कहते हैं इसको। यह पटना में स्थित है, इसका बिल्डिंग, इसका हेड ऑफिस, ठीक है। बिहार और झारखंड के लिए ये सारे डिटेल यहाँ पे अपडेट होते हैं। तो यहीं पे एक जारी किया गया है नोटिफिकेशन दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे ये जो लिंक चल रहा है, यहाँ पे आपको इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकेंगे। अगर नहीं कर पाते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड तो आप लोग रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन में जाएंगे यहाँ से, और रिक्रूटमेंट पे जाके आप यहाँ से जी हाँ इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकेंगे। मैंने डाउनलोड कर रखा आपके लिए, लेकिन आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहते हैं कि आपको यहाँ पे आवेदन करना होगा जैसे ही, तो आपको इसी लिंक पे क्लिक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिंक पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस पेज पे ले आएगा, जहां से आपको आवेदन करने के वो लिंक, अप्लाई करने का जो लिंक है यहाँ पे एक्टिव कर दिया जाएगा कल से, 2 सितंबर से आप इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। लेकिन फॉर्म भरने से पहले आपको बता दें कि फीस जो है थोड़ा सा महंगा है, एक हज़ार रुपये आपसे फीस लिया जा रहा है, ठीक है, और पाँच सौ रुपया अदर्स है, यानी कि जो भी S C S T women category या पी डब्ल्यू डी के छात्र होंगे वो पाँच सौ रुपये। तो पहले ही बता दिया फीस मैंने।
एलिजिबिलिटी क्या है, अलग अलग पोस्ट है, वेरियस पोस्ट है यहाँ पे, तो और यहाँ पे क्वालिफिकेशन भी वेरियस है यहाँ पे। चलिए मैं आपको सारा डिटेल देता हूँ। ये इंपॉर्टेंट डेट्स थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, दो सितंबर, अट्ठाईस सितंबर और तीस सितंबर। जी हाँ, तीस सितंबर को फाइनली फीस सबमिट कर देना आपको, और अट्ठाईस सितंबर से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, और उनतीस तारीख तक कम से कम आपको क्या करना है कि अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर ही लेना है, और कल से ये शुरू हो जाएगा। जी हाँ, तो एक और नई वैकेंसी आ चुकी है। आपको बता देना चाहते हैं यहाँ पे कि लिखित परीक्षा के प्रश्न पत्र हिंदी और इंग्लिश में होंगे, यानी कि आपका एक टेस्ट भी होगा यहाँ पे। तो ये एक ही अच्छी बात है, यहाँ पे मेरिट बेस्ड पे आपका रिजल्ट नहीं दिया जाएगा, आपसे एक यहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा और टेस्ट में आपको पास होना होगा। जी हाँ, और ये टेस्ट आपका दोस्तों ऑनलाइन हो सकता है, नहीं ये ऑफलाइन होगा। जी हाँ, आपको बता दें कि ये ओ एम आर बेस यहाँ पे आपका एग्जाम होने वाला है, ऑफलाइन एग्जाम हो सकता है यहाँ पे। चलिए इसके नोटिफिकेशन पे सीधे लेकर चलते हैं आपको, जहां से मैंने इसको डाउनलोड कर रखा है, और वो सारा डिटेल एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। कोई भी चीज़ें पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को, फिर भी अगर कोई डाउट होता है तो पूछ लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए गए हैं, आप लोग डायरेक्ट कॉल कीजिए, यहाँ पे बात कर सकते हैं इन लोगों से, कोई भी अगर डाउट दिक्कत होता है फॉर्म वगैरह भरने में। तो दोस्तों ये वैकेंसी निकाली गई है biscomaun की तरफ से, तो हम कुछ पोस्ट के बारे में देखते हैं, उनका जो नंबर ऑफ पोस्ट कितना है और यहाँ पे कितना सैलरी दिया जाएगा, कितना एज क्राइटेरिया है और क्वालिफिकेशन क्या है। उसके बाद हम देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर, यानी कि कैसे सिलेक्शन किया जाएगा आपका। तो सबसे पहला पोस्ट है दोस्तों यहाँ पे देखिएगा फाइनेंस कम अकाउंट ऑफिसर का, जो कि general category, E W S, O B S, O B C और एस सी एस टी की तरफ से जो रिक्रूटमेंट का श्रृंखला है उसमें सिर्फ और सिर्फ जनरल के लिए एक सीट दिया गया है। यहाँ पे इसके लिए टोटल एक सीट है मात्र जनरल कैटेगरी के लिए। पच्चीस हज़ार रुपये तक की सैलरी है इसकी और इक्कीस से सैंतीस साल तक का एज क्राइटेरिया है। अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन के लिए जॉब स्पेसिफिकेशन, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगे गए। अगर एक्सपीरियंस है तो ठीक है, आपको पहले प्रीफर किया जाएगा, लेकिन नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप वो छात्र भी आवेदन करेंगे जो कि अभी नए कैंडिडेट हैं और अभी फाइनल ईयर में हैं। कोई भी डिग्री कर रहे हैं आप यहाँ से किसी भी डिसिप्लिन में, या आप जो भी मांगा जा रहा है यहाँ पे उस डिसिप्लिन में अगर डिग्री कर रहे हैं तो अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो भी आप आवेदन कीजिएगा। देखिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पे सीए बोला गया है, आईसीडब्ल्यूए, या फिर अगर आप एमबीए हैं, पीजीडीबीएम कर रहे हैं, पीजीडीएम है ना फाइनेंस से, then you can apply for this post. या finance cum account officer. Desirable क्या बोला गया है यहाँ पे, देखिए डिजायरेबल और मैंडेटरी में बहुत अंतर है। मैंडेटरी यानी कि चाहिए ही चाहिए, डिजायरेबल यानी कि है तो ठीक, नहीं है तो भी ठीक। तो यहाँ पे बोला गया है दोस्तों कि प्रोफेशिएंट कंप्यूटर ऑपरेशन, यानी कि आपका कंप्यूटर में नॉलेज होना अनिवार्य है। ये अनिवार्य नहीं है, ये डिजायरेबल है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपको क्या चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। अब देखिए आज के डेट में सबको नॉलेज होता है कंप्यूटर का, आपको भी होना चाहिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है।
मैंडेटरी यहाँ पे बोला गया कि तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये पहला ही पोस्ट बहुत खतरनाक है, क्योंकि सैलरी यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये दी जा रही है, तो यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा जाएगा, तीन साल का एक्सपीरियंस इस सेक्टर में मांगा है फाइनेंस अकाउंट ऑफिसर के लिए। दोस्तों दूसरा पोस्ट है यहाँ पे देख सकते हैं रेंज ऑफिसर मार्केटिंग ऑफिसर का आठ पोस्ट है यहाँ पे जनरल में, OBC sorry EWS, OBC, SC, ST और टोटल मिला के यहाँ पे बीस सीट है। बीस हज़ार रुपये का सैलरी होगा, इक्कीस से सैंतीस साल एज क्राइटेरिया। मैक्सिमम जो यहाँ पे पोस्ट है उसका एज क्राइटेरिया इक्कीस से सैंतीस साल है। अब मैं आपको बार बार ये नहीं बताऊंगा, जिसमें नहीं है ये सेम वो बता दूंगा आपको। दोस्तों इसेंशियल जो क्वालिफिकेशन है आपका वो किसी भी डिसिप्लिन में डिग्री होना चाहिए आपका, ग्रेजुएट होने चाहिए आप यहाँ पे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो यहाँ पे डिजायरेबल है वो कंप्यूटर ऑपरेटर होना चाहिए आपका, मतलब कंप्यूटर पे नॉलेज स्पीड वगैरह थोड़ा सा हो, चेक वेक कर लीजिएगा। प्रेफरेंस यहाँ पे उनको दिया जाएगा जो कि एमबीए किए हुए हैं मार्केटिंग सेक्टर से या बीएससी एग्रीकल्चर में उन्होंने अपना डिग्री कर रखा है, उनको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। और अगर एक्सपीरियंस है इस सेक्टर में देन आपको उनसे भी पहले यहाँ पे दिया जाएगा प्रेफरेंस। तो ये एक डिजायरेबल है यहाँ पे, ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, प्रेफरेबल है, मतलब कि प्रेफरेंस दिया जाएगा इनको पहले। नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है यार, है ना, आपको इसी बेस पे जो ग्रेजुएट लेवल पे ही आपको यहाँ पे सिलेक्शन लिया जाएगा अगर लोग नहीं पहुँच पाए तो। वैसे तो लोग पहुँचेंगे ही, क्योंकि अब यहाँ से नोटिफिकेशन जा चुका है आप लोगों के पास, तो बहुत सारे लोग आवेदन भी करेंगे इसके लिए कल से। जी हाँ, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए पोस्ट है दोस्तों मात्र दो, पंद्रह हज़ार का सैलरी है, इक्कीस से लेकर सैंतीस साल तक का एज क्राइटेरिया होगा। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में डिप्लोमा मांग लिया गया है, डिग्री वाले आप आवेदन मत कीजिएगा, आपको फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। Preference will be those candidate who have the relevant experience, जिसके पास एक्सपीरियंस है he can apply for this. जी हाँ, उनको पहले यहाँ पे मौका मिलेगा। यहाँ पे मात्र दो ही पोस्ट है, ठीक है। असिस्टेंट मैनेजर के पोस्ट के लिए आईटी में दो ही पोस्ट दिया गया है, पंद्रह हज़ार का यहाँ भी सैलरी है, इक्कीस से सैंतीस साल एज है। बीसीए वाले छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे, जो अपियरिंग में है छात्र वो भी आवेदन कर लीजिएगा जो बीसीए कर रहे हैं अभी फिलहाल। और दोस्तों यहाँ पे लेकिन जो आवेदन कर रहे हैं अपियरिंग वाले स्टूडेंट, जब इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा तो आपके पास आपका मार्कशीट होना अनिवार्य है, ये आपको पहले बता दे रहे हैं। फिर मैं मत बोलिएगा कि सर आपने बताया नहीं था, ठीक है। लेकिन जिसके पास एक्सपीरियंस है भाई वो पहले उसको प्रेफर किया जाएगा, यहाँ भी बोला गया है। Okay, officer executive cum assistant, यहाँ पे पोस्ट निकाला गया है टोटल दस, ठीक है। कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कितनी कितनी सीटें यहाँ पे। पंद्रह हज़ार का सैलरी यहाँ भी है, सेम क्राइटेरिया है यहाँ पे एज को लेकर। बैचलर डिग्री मांगा जा रहा है दोस्तों आपसे, किसी भी डिसिप्लिन में क्या मांगा जा रहा है, बैचलर डिग्री मांगा जा रहा है। और फाइनल ईयर वाले भी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए तीस और पैंतीस क्रमशः। जी हाँ, हिंदी और अंग्रेजी का ये स्पीड है आपका, तीस हिंदी में, पैंतीस यहाँ पे अंग्रेजी में स्पीड होना चाहिए कंप्यूटर पे टाइपिंग करते समय। तो ये एक यहाँ पे मांगा गया है। मैंडेटरी में क्या बोला गया है, जरूरत ही जरूरत है, एमएस ऑफिस का पैकेज आपको पढ़ा हुआ आना चाहिए या डीसीए का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तो ये आपको कंप्लीट मैंडेटरी है, यानी कि आपके पास नॉलेज होना चाहिए इसका। और इस सेक्टर में जिसके पास एक्सपीरियंस है तो उनको पहले प्रेफर कर दिया जाएगा नौकरी के लिए।
छठा पोस्ट है दोस्तों अकाउंट असिस्टेंट का, मात्र पाँच पोस्ट है, पंद्रह हज़ार की सैलरी है, इक्कीस से सत्ताईस साल तक का, सैंतीस साल तक का एज क्राइटेरिया है। यहाँ पे बीकॉम वालों को बोला गया है, अकाउंट का है ना जॉब यहाँ पे, तो बीकॉम वाले जो अपेयरिंग में है छात्र वो भी करेंगे, लेकिन मैंडेटरी में एमएस ऑफिस और डीसीए का नॉलेज होना चाहिए। देखिए क्राइटेरिया तो बहुत हाई रखा गया है, पता नहीं इतने सारे छात्र आवेदन कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। और preference will be the given those candidate जिनके पास एक्सपीरियंस है भाई, उनको प्रीफर किया जाएगा, ये बार बार बताया जा रहा है यहाँ पे। अच्छा, अगला पोस्ट है गो डाउन मैनेजर का, असिस्टेंट का ही पोस्ट है ये, अठासी पोस्ट है, ये बड़ा वैकेंसी है, इसमें पंद्रह हज़ार की सैलरी मिलेगी और सेम क्राइटेरिया एज का है और बैचलर डिग्री आपका चाहिए दोस्तों यहाँ पे केमिस्ट्री ऑनर्स में, सिंपल सी बात कह दी गई है। और जो छात्र यहाँ पे अभी फिलहाल कर रहे हैं, अपेयरिंग में है, वो भी आवेदन कर सकते हैं केमिस्ट्री ऑनर्स वाले। अच्छा, यहाँ पे रिजर्वेशन जो भी हो गए पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट उनको अलग से दिया जाएगा इस सेक्टर में, ठीक है। मैंडेटरी है यहाँ पे एमएस ऑफिस का पैकेज और डीसीए करना, और जिसके पास एक्सपीरियंस है उसको तो यहाँ पे प्रेफरेंस दे देगा पहले। कंप्यूटर ऑपरेटर का भी पोस्ट है दोस्तों, टाइपिस्ट का, ठीक है, बारह हज़ार का सैलरी है, सेम क्राइटेरिया एज का लेकर है। यहाँ पे किसी भी डिसिप्लिन में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, कम से कम आप ग्रेजुएट होने चाहिए। मैंडेटरी में एमएस ऑफिस का पैकेज और डीसीए का यहाँ पे सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। दोस्तों यहाँ पे बता दें कि टाइपिंग स्पीड है, क्योंकि देखिए टाइपिस्ट का पोस्ट है तो तीस हिंदी में, पैंतीस अंग्रेजी में आपका टाइपिस्ट होना चाहिए। अब स्टेनो पे नहीं है यहाँ पे, सिर्फ कंप्यूटर पे बोला गया है ना, कंप्यूटर पे स्पीड होना चाहिए। दोस्तों सेल्समैन कम एमटीएस, ये आखिरी पोस्ट है यहाँ पे और इसके लिए एक सौ बयालीस पोस्ट हैं। जी हाँ, कैटेगरी वाइज सीट देख सकते हैं, लेकिन इसका जो एज क्राइटेरिया है वो अठारह से सैंतीस साल रखा गया है। बारह हज़ार का सैलरी है, ध्यान रखेंगे। टेन प्लस टू ही मांगा गया है, जो अपेयरिंग में है छात्र यानी कि वो भी आवेदन कर सकते हैं, जो इलेवेंथ में है अभी छात्र वो भी आवेदन कर सकते हैं। यहाँ भी पीएच कोटे के छात्र जो हैं पीडब्ल्यूडी कोटे के, उनको यहाँ पे मौका दिया जाएगा आवेदन करने का, ठीक है। तो ये सारे पोस्ट हैं दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट दो ढाई सौ से भी ज़्यादा पद हो गए यहाँ पे अगर आप देखें तो। तो ये सारा क्राइटेरिया है आपका जो कि मैंने आपको बता दिया जॉब्स के रिगार्डिंग यहाँ पे मांगा गया है। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है, दो साल का कॉन्ट्रैक्ट है आपका। biscomaun आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेगी, दो साल का एक बॉन्ड करेगी, उसके बीच में आप छोड़ते हैं तो उनको फाइन भी देना पड़ेगा। अच्छा, अगर आपका काम अच्छा रहा, मतलब सेटिस्फैक्ट्री रहा, उनको लगा कि हाँ ये अच्छा बंदा काम कर रहा है, तो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको बढ़ा भी दिया जाएगा आगे चल के। ये बातें यहाँ पे बताई गई है। और इंटरव्यू के समय आपको जो है, जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह है सब कुछ लेके जाना है, जो भी क्वालिफिकेशन के बारे में आपने बताया है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो इंटरव्यू होगा वो biscomaun भवन में ही होगा, पटना में, ठीक है। अब बाकी रही यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की, जो कि मैंने आपको बता दिया है, दो तारीख से लेकर तीस तारीख तक का आपको आवेदन कर लेना है, फाइनली फीस सबमिट कर देना है। फीस की बात कर ले तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि पाँच सौ रुपये आपका S C S T female category और पीडब्ल्यूडी के लिए है, लेकिन एक हज़ार रुपये जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए छात्रों के लिए है। दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो सब कुछ मैंने बता ही दिया है। नेशनलिटी आपका इंडियन होना चाहिए, भारतीय होने चाहिए आप, फिजिकली मेडिकली फिट होनी चाहिए आप दोनों ही यहाँ पे, ठीक है। और देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है, आरक्षण मिलेगा आप लोगों को भाई, जाहिर सी बात है। एज क्राइटेरिया यहाँ पे मैंने बता दिया है आपको। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका एक रिटन टेस्ट होगा, देन उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। ये दो मोड से गुजरना होगा हर एक एग्जाम के लिए, हर एक पोस्ट के लिए। देखिए पहला पोस्ट है यहाँ पे दोस्तों आपका structure and content written exam होगा, किसके लिए, तो जो फाइनेंस वाले हैं भाई उनका, ठीक है। ये देखिए कौन कौन से post, for the post of finance account officer, range officer, marketing officer, assistant godown manager, account manager, assistant manager IT, junior engineer civil, salesman MTS, सबके लिए तो लगभग हो ही गया। आपका दो फेज में एग्जाम होगा, ठीक है, टू पार्ट में। एक होगा रिटेन का, रिटेन में आपसे देखिए पच्चीस पच्चीस नंबर का सब क्वेश्चन होगा, इंग्लिश का होगा क्वेश्चन, एप्टीट्यूड का होगा, रीजनिंग का होगा और जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर का भी होगा। और आपको बता दें कि दोनों ही भाषाओं में आपकी परीक्षा के पेपर होंगे और ये ऑफलाइन मोड पे परीक्षा होगा आपका, ठीक है। ये आपको मैंने बता दिया पहले भी और अभी बता रहा हूँ। एक घंटे का पेपर होगा, सौ नंबर का ये पूरा कंप्लीट एग्जाम होगा आपका। अगर आप पास करते हैं, देखिए पास करने में भी मुश्किल है क्योंकि यहाँ पे वन बाई फोर्थ यहाँ पे जो है पॉइंट टू फाइव नंबर काटे जाएंगे गलत पे। कट ऑफ स्कोर यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें biscomaun जारी करेगा आपके एग्जाम के बाद, जो कि आपके इसी वेबसाइट पे भी दिखाया जाएगा। अब देखिए, अब यहाँ पे जो भी एग्जाम है, अगला पोस्ट है जो यहाँ पे असिस्टेंट कंप्यूटर ऑपरेटर के वगैरह के, तो यहाँ पे आपको टाइपिंग टेस्ट एक एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, जिसमें कि टाइपिंग टेस्ट से गुजरना होगा, यानी कि तीन फेज में इसका एग्जाम होगा। पहले तो आपको इसको क्लियर करना होगा, जो कि सबके लिए यहाँ पे रिटन एग्जाम देना जरूरी है और ये बहुत अच्छी बात है जी। आप एग्जाम लेकर एग्जाम लीजिए यहाँ पे, वो अच्छी बात है। मेरिट बेस्ड बनाना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, बहुत लोग का मेरिट नहीं बना रहता है यार, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे उसके बाद आपको फिर फाइनली कट ऑफ दिया जाएगा और टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जो भी छात्र यहाँ पे टाइपिस्ट के लिए आवेदन करेंगे, ठीक है। और अपना सर्टिफिकेट वगैरह भी आप लोग लेकर जाएंगे, मतलब जब इंटरव्यू होगा तो जो अभी कास्ट सर्टिफिकेट है, चाहे आप ई डब्ल्यू एस से हैं, चाहे ओ बी सी या एस सी एस टी से हैं, आपको अपना सर्टिफिकेट लेके जाना होगा दिखलाने के लिए। अब कैसे अप्लाई करना है, तो दो तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख तक आप लोग अप्लाई करना है। अप्लाई करने का जो लिंक है मैं आपको दिखला दूंगा अभी यहाँ पे, और यहाँ पे आपको पेमेंट करना है ऑनलाइन वगैरह सब कुछ। फोटो का सिग्नेचर का साइज वगैरह देख लीजिएगा, यहाँ पे पैरा नंबर यह है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का है। इसके बाद सिग्नेचर है, एक्सेंचर टू में इसके बारे में डिटेल दिया गया है, वैसे कोई ज़्यादा वो है नहीं, आप लोग बैंक का फॉर्म भरें वैसे ही फॉर्म भरा भरना पड़ेगा। पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये, मैंने बोला यहाँ पे एस सी एस टी और फीमेल और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट जो है पाँच सौ रुपये देंगे, लेकिन ये जनरल और ओबीसी का जो स्टूडेंट है मेल मेंबर वो एक हज़ार रुपये फीस देगा यहाँ पे, ठीक है। तीस तारीख से पहले आपको भैया फीस सबमिट कर देना यहाँ पे कंप्लीटली। और ये सारा डिटेल खत्म होता है यहाँ पे। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन ही करना है, ये कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे अब कोई अपडेट ऐसा नहीं है जो कि आपको छूटा हो। तो ये बाकी कोरिएंडम यहाँ पे है इनके इनके वैकेंसी को लेकर। तो उसके बाद आपको कॉल लेटर वगैरह भेजा जाएगा। पहले तो आप फॉर्म भरिए, है ना, कल से फॉर्म भरा जाना शुरू हो रहा है। और फिर भी कोई डाउट है आपका तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखिए सबका साइज वगैरह कोरेंडम यहाँ बताया गया है क्या क्या साइज होना चाहिए फोटो वगैरह का। कैपिटल लेटर में सब कुछ यहाँ पे आवेदन करते समय सिग्नेचर खाली कैपिटल लेटर मत कीजिएगा। और जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह यहाँ पे होगा ये इस फॉर्मेट में होगा, यहाँ पे देख सकते हैं फोटो और सिग्नेचर आपका। तो बाकी सारा डिटेल तो मैंने दे ही दिया है, खत्म हो गया यहाँ पे पूरा। ये स्टेप बाय स्टेप मैंने सब खत्म कर दिया। अब कोई डाउट है तो आप बताइए, कमेंट कीजिए, पूछिए, उसका जवाब दिया जाएगा। लेकिन आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पे बने रहिएगा। धन्यवाद।